आगरा में मैराथन दौड़ का हुआ आयोजन, पूर्व खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर ने किया शुभारंभ। गाजियाबाद में pathologylab की गिरी छत, जिला MMG Hospital का है पूरा मामला। लखनऊ में सपा सरकार में भ्रष्टाचार करने के आरोप, विनेश जैन पर 700 करोड़ के हेरफेर का आरोप। लखनऊ में मदरसा बोर्ड की हुई बैठक, मौलाना सुफियान निजामी का बयान आया सामने। रायबरेली में लखनऊ प्रयागराज मार्ग पर सड़क पर हुआ बड़ा हादसा, बाइक सवार को बचाने के चक्कर में हुआ हादसा। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। आगरा सांसद खेल स्पर्धा के अंतर्गत गुरुवार सुबह सेंट जॉन्स कॉलेज से एकलव्य स्पोर्ट्स स्टेडियम तक मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया। इस दौरान सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वर्चुअली संबोधित भी किया। इस मैराथन का शुभारंभ मुख्य अतिथि ओलंपिक विजेता पूर्व मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर द्वारा हरी झंडी दिखाकर और गुब्बारे उड़ाकर किया गया। वहीं स्कूल कॉलेज के छात्र छात्राओं, एनसीसी कैडेट सहित शहरवासियों ने मैराथन दौड़ में सहभागिता की और इस कार्यक्रम में केंद्रीय राज्य मंत्री प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल, महानगर अध्यक्ष भानु महाजन, महापौर नवीन जैन, विधायक जीएस धर्मेश, गौरव राजावाल और शैलू पंडित मौजूद रहे।
नमस्कार। छोड़ दे, मेरे पास ही है, हो गया।
आज सांसद खेल स्पर्धा का दूसरा संस्करण है। सांसद खेल स्पर्धा का दूसरा संस्करण है।
जी
पीएम के खेलो इंडिया नारे को कितना ये संबल प्रदान करता है?
जी, मैं आज बघेल साहब को, जो कानून के राज्य मंत्री हैं देश के, मैं उनको बधाई देना चाहता हूं कि दो बड़े संदेश इस G20 marathon से जा रहे हैं। एक तो G20 की अध्यक्ष।
माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रेरणा से आज द्वितीय सांसद खेल स्पर्धा आगरा लोकसभा की आयोजित की जा रही है, जिसकी शुरुआत आज एक सिंबॉलिक मैराथन से सेंट जॉन्स कॉलेज से लेकर एकलव्य स्टेडियम तक जाएंगे। इसमें आप देख रहे हैं कि ये हजारों की संख्या में यहाँ पर लोग आए हैं जिसमें खिलाड़ी हैं, शिक्षक हैं, चिकित्सक हैं, समाज सेवी संगठन है, आम जनता है, शहर के सेलिब्रिटीज हैं। आप देखिए मुस्लिम समाज के लोग बड़ी संख्या में यहाँ पर आए हैं और ये सिंबॉलिक मैराथन का नाम रन फॉर G20 रखा गया है। जैसे ही स्टेडियम में पहुंचेंगे तो वहाँ पर 32 खेल होंगे।
दुनिया भर के मंचों पर भारत को पदक दिलाने वाले पहलवानों ने भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष और बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर चौंकाने वाले आरोप लगाए हैं। पहलवानों ने महिला पहलवानों का यौन शोषण करने का आरोप लगाते हुए दिल्ली में धरना दिया है और उन्हें फेडरेशन अध्यक्ष पद से हटाने की मांग की है। मामला बढ़ता देख खेल मंत्रालय ने संज्ञान लिया और फेडरेशन को नोटिस जारी कर 72 घंटों में आरोपों पर जवाब देने को कहा है। मंत्रालय ने कहा कि अगर WFI अगले 72 घंटों में जवाब नहीं देता है तो राष्ट्रीय खेल विकास संहिता 2011 के प्रावधानों के तहत फेडरेशन के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वहीं बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ एकजुट पहलवानों के घटनाक्रम को देखते हुए खेल मंत्रालय ने लखनऊ में होने वाले शिविर को भी रद्द कर दिया है। दरअसल बुधवार को दिल्ली के जंतर मंतर पर कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ 2 दर्जन से ज्यादा पहलवानों ने मोर्चा खोल दिया और धरने पर बैठ गए। विनेश फोगाट ने रोते हुए भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर आरोप लगाया कि वो लंबे समय से महिला पहलवानों का यौन शोषण कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि लखनऊ में नेशनल कैंप में भी कई कोच महिला पहलवानों का शोषण किया गया है।
धरना दे रहे हैं सभी पहलवान और जंतर मंतर पे बैठे हैं। तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूं जो कुश्ती जगत से हैं, कोचेज हैं, हमारे गुरु हैं, खलीफा हैं और हमारे पहलवान हैं, ये हमारे गेम को बचाने की लड़ाई है। इसमें आप हमारे साथ खड़े हुई और जो हमारे प्रेसिडेंट साहब बोल रहे हैं कि ये तो 3 ही परसेंट है, 97% तो मेरे साथ है। तो आप सभी एकजुट होकर, क्योंकि हमें कुश्ती को बचाना है, जो आने वाला भविष्य है हमारा, उसको हमें बचाना है। तो आप सभी एक बार इकट्ठा होकर एकजुटता दिखाइए, क्योंकि कुश्ती को बचाना बहुत जरूरी है। कुश्ती ने ही हमें सब कुछ दिया है।
तिरंगे के लिए खेल रही हैं, देश के स्वाभिमान को और बढ़ा रही हैं, उनका खुद स्वाभिमान लुट रहा है, उनका यौन शोषण हो रहा है, मानसिक प्रताड़ना दी जा रही है। और दे कौन रहा है? भारतीय जनता पार्टी के सांसद। मैं तो अनुरोध करूंगा माननीय प्रधानमंत्री जी से कि माननीय प्रधानमंत्री जी, बेटियों के खिलाफ, महिलाओं के सुरक्षा के लिए आप सबसे ज्यादा बात करते हैं, लेकिन वो दिल्ली की घटना हो, उत्तराखंड की घटना हो, हरियाणा की घटना हो, गुजरात की घटना हो या उत्तर प्रदेश की घटनाएं हो, आखिर बेटियों के खिलाफ होने वाले अन्याय, अत्याचार या यौन शोषण के पीछे भारतीय जनता पार्टी के ही नेता।
लखनऊ में यूपी पुलिस आवासीय निर्माण निगम लिमिटेड के पूर्व एमडी डायरेक्टर पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। जानकारी के मुताबिक पूर्व डायरेक्टर विनेश जैन पर 700 करोड़ के हेरफेर का आरोप लगा है। बता दें, सपा सरकार के शासनकाल में पूर्व डायरेक्टर विनेश जैन भ्रष्टाचार करने के आरोप लगे हैं। वहीं वादी के अधिवक्ता अभिनय राय ने तमाम दस्तावेजों के साथ पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की मांग की है और पूरे प्रकरण की जांच के लिए विभागाध्यक्ष ने एसीएम होम को पत्र लिखा था।
uttar Pradesh police आवास निर्माण निगम लिमिटेड के पूर्व मैनेजिंग डायरेक्टर श्री विनेश कुमार जैन पे मैं भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा रहा हूं, ये पूरे बाकायदा प्रूफ और एविडेंसेस के साथ मैं ये आप लोगों को बता रहा हूं। शासन में इसकी शिकायत पिछले 2 साल से हमारे कंप्लेनेंट श्री हिमांशु राय द्वारा की जा चुकी है और जिसकी जांच अपर मुख्य सचिव गृह के निर्देश पर उत्तर प्रदेश विजिलेंस द्वारा की जा रही है। इसमें मेन बात यह है कि जो इनकी संपत्तियों का और मेजर ट्रांजैक्शंस का ब्यौरा है, ये लगभग 2012 से लेकर के और 2018 के बीच का है। इस दौरान हमारे गोपनीय शिकायतकर्ता को धमकी भी दी गई, जिसमें मुकदमा कायम कराया गया हमारा श्री विनेश कुमार जैन और उनकी बेटी श्री तन्वी जैन के विरुद्ध। उसके जवाब में इन्होंने हमारे पे दबाव बनाने के लिए इस गोपनीय शिकायतकर्ता के ऊपर अवैध वसूली और एक्सटॉर्शन का मुकदमा भी करा दिया, जिसमें लखनऊ पुलिस द्वारा अपराध शाखा के द्वारा एफआर लगा दी गई, फाइनल रिपोर्ट, अंतिम रिपोर्ट, जिसमें कि स्पष्ट रूप से इस कागज में मैं ये दिखाना चाहता हूं आप सभी के माध्यम से शासन को कि इसमें स्पष्ट रूप से पुलिस द्वारा कहा गया है कि उपरोक्त मुकदमा इनके ऊपर दबाव बनाने के लिए किया गया ताकि ये 700 करोड़ रुपए से अधिक के घोटाले की शिकायत को वापस ले लें।
लखनऊ में मदरसा बोर्ड की बैठक के बाद जो फैसले लिए गए हैं, जिसको मौलाना सुफियान निजामी प्रवक्ता दारुल उलूम ने कहा कि एनसीईआरटी की बोर्ड मदरसे में पढ़ाई जाएगी, अच्छा कदम है, जिसमें राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग ने जो मुस्लिम और गैर मुस्लिम बच्चों के दरमियान तफरीक पैदा करने वाला एक लेटर जारी किया था और इसमें तालीम को भी कहीं ना कहीं मजहबी पैमाने और मजहबी बुनियादों पर बांटने की कोशिश की थी, उस लेटर को जो खारिज किया गया है। मदरसा बोर्ड ने इसकी सराहना होनी चाहिए। रायबरेली में ऊंचाहार कोतवाली क्षेत्र के सलोन रोड पर मनीरामपुर नहर के पास लखनऊ प्रयागराज मार्ग पर एक भीषण सड़क हादसा हो गया। बता दें, बाइक सवार ने बाइक सवार को बचाने के चक्कर में स्कॉर्पियो अनियंत्रित होकर सड़क किनारे गड्ढे में पलट गई। गाड़ी के पलटते ही गाड़ी के अंदर फंसे 4 लोगों में चीख पुकार मच गई। आनन फानन में स्थानीय लोगों की मदद से गाड़ी में फंसे सभी लोगों को बाहर निकाला गया। वहीं कार में बैठे लोग घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
डॉक्टर साहब, एक रेफर केस है ऊंचाहार, क्या है?
एक सुजीत नाम का लड़का है जो 22 साल उम्र है, ये CSC Unchahar से रेफर किया गया है। बाकी एक्सीडेंट में चोट लगा है, इसके सर पे चोट आई है, बाकी इसका बायां हाथ में फ्रैक्चर है, एग्जामिन करने, बाकी बेहोश की अवस्था में है। बाकी इसको भर्ती कर दिया गया, उसका इलाज चल रहा है और सीरियस अवस्था में है ये। अब अटेंडेंट से पता करने में यही पता चला कि शायद फोर व्हीलर कोई थी जो पलट गई है, पलटने से चोट लगी है इनको।
संभल में थाना चंदौसी क्षेत्र के बदायूं रोड के पास एक कार में अचानक आग लग गई, जिससे गाड़ी पूरी तरह से जलकर खाक हो गई और मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया। जानकारी के मुताबिक कार की मिस्त्री के दौरान रिपेयरिंग की जा रही थी। Ghaziabad में जिला MMG hospital घंटाघर में pathologylab की छत अचानक ढह गई, जो कि कई वर्षों से जर्जर हालत में पड़ी हुई थी। अचानक छत गिरने से वहां मौजूद अस्पताल के कर्मचारियों को हल्की फुल्की चोटें भी आई हैं, जिनका इलाज किया गया है। फिलहाल अस्पताल में अन्य काम रोक दिए गए हैं। बहुत जल्द ही अस्पताल के सभी कार्य पुनः सुचारू रूप से चालू कर दिए जाएंगे। वहीं कल से बंद पड़े ब्लड बैंक की जाँच भी वहां से शुरू कर दी जाएगी।
आपको बताना चाह रहा हूँ कि कल हमारे पैथोलॉजी में ऊपर प्लास्टर वगैरह छत का फॉल सीलिंग के साथ गिर गया है शाम को करीब 4 से 5 बजे के आसपास, जिसमें उस समय लैब में 3-4 लड़के काम कर रहे थे मशीनों पे, तो उसमें से एक के सर पे थोड़ी सी चोट आ गई है, हल्की सी, प्लास्टर उसी के ऊपर सर पे गिरा था। बाकी कोई मेजर इंजरी नहीं हुई है, लेकिन वो प्लास्टर गिरने की वजह से काफ़ी वायरिंग वो सब अभी डिस्टर्ब है। तो आज मशीनों को शिफ्ट किया जाएगा, आज इंजीनियर आ जाएंगे, उनकी वायरिंग चेक करेंगे। फिलहाल बाकी सब काम अपनी तरह से चलेगा।
अभी के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।